हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का। तो आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों को pratishat ko bhinn mein तथा bhinn ko pratishat mein, bhinn ko dashmlav mein, dashmlav ko pratishat mein, ये सारी चीज़ें आपको सिखाया जाएगा। तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा जिससे आपको हर एक जानकारी प्राप्त हो सके। यहाँ पर देखिए पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित pratishat को क्या bhinn mein badlie। यहाँ पर देखिए पैंतीस pratishat लिखा हुआ है। जब भी इस टाइप का प्रश्न रहे और आपसे पूछे कि pratishat ko bhinn mein badlie, यहाँ पर पैंतीस pratishat लिखा है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, इस तरह से पैंतीस लिखा है तो पैंतीस लिखेंगे। अब यहाँ पर देखिए pratishat का चिन्ह है, इसको जब हम हटाएंगे तो बटे लिखेंगे, क्या लिखेंगे, सौ लिखेंगे। इतनी बात आप सभी लोगों को समझ में आ गई होगा। यहाँ पर देखिए pratishat था, इसको हमने bhinn में बदल दिया। पैंतीस बटे सौ क्या है, ये bhinn में है, तो पैंतीस बटे सौ को आप काट सकते हैं पाँच से। पाँच सत्ते कितना होता है, पैंतीस होता है। पाँच बीसाम में कितना होता है, सौ होता है, यानी सात बटे बीस आ चुका है। तो आपका फाइनली आंसर क्या निकल कर आया है, सात बटे बीस आया है। यानी पैंतीस pratishat ko bhinn mein बदलेंगे तो कितना आएगा, सात बटे बीस। अब यहाँ पर देखिए अट्ठाईस pratishat लिखा हुआ है, इसे आप लोग करिएगा, इसे मैं एच डब्ल्यू दे देता हूँ होमवर्क के लिए। अब यहाँ पर देखिए बारह दशमलव पाँच pratishat है, इसको आपको क्या करना है, bhinn में बदलना है। तो बारह दशमलव पाँच है तो इसको सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, इस तरह से बारह दशमलव पाँच लिखेंगे। अब यहाँ पर pratishat का चिन्ह हटाएंगे तो नीचे क्या लिखेंगे, बटे सौ लिखेंगे। अब देखिए कुछ बच्चे इसको आसानी से काट पीट सकते हैं, लेकिन आपको क्या करना है, ये जो दशमलव लगा है इसको आप दूर करेंगे। तो पाँच के एक अंक बाद दशमलव लगा है तो इसमें हम क्या दस से गुणा करेंगे और दस से ही क्या नीचे भी गुणा करेंगे। तो अगर आप दस से गुणा करेंगे बारह दशमलव पाँच में तो ये दशमलव क्या दाहिनी साइड आ जाएगा, तो ये एक सौ पच्चीस बन जाएगा। तो इसको हम एक सौ पच्चीस लिखेंगे। नीचे हमारा कितना होगा, सौ में हम दस से गुणा करेंगे तो एक हज़ार हो जाएगा। इतनी बात आप सबको समझ में आई होगी। अब एक सौ पच्चीस से हम आठ बार में क्या काट सकते हैं, एक सौ पच्चीस अट्ठे एक हज़ार हो जाएगा। लेकिन बहुत से बच्चों को पहाड़ा नहीं आता होगा तो हम पाँच से काट करके उनको दिखाते हैं। पाँच दूना दस हो जाएगा, इसके बाद पाँच पच्चे पच्चीस हो जाएगा। एक हज़ार को हम पाँच से काटेंगे तो पाँच दूना दस, फिर दो जीरो बचेगा, दो जीरो लगा देंगे। अब पच्चीस से आप दो सौ को काट सकते हैं। पच्चीस चौके कितना होता है, दो सौ होता है, तो पच्चीस अट्ठे कितना होता है, पच्चीस अट्ठे आपका कितना होता है, दो सौ होता है। इतनी बात समझ में आई। अब यहाँ पर देखिए आप इस तरह से भी कर सकते हैं, आठ पंच चालीस, हाथ लागे चार, आठ दूनी सोलह, चार कितना बीस होता है, यानी एक बटे कितना आ चुका है, आठ आ चुका है। तो एक बटे आठ फाइनली इसका क्या होगा, आंसर होगा। इतनी बात समझ में आई। अब यहाँ पर देखिए ये घा जो वाला प्रश्न है कि सात सही एक बटे दो pratishat को क्या करिए, bhinn में badlie। काफी बेहतरीन टाइप का प्रश्न है, इसे समझिएगा। ये क्या है, मिश्र भिन्न में लिखा हुआ है। तो सबसे पहले हम ऐसे प्रश्नों को क्या साधारण भिन्न में बदलेंगे। तो सात से एक बटे दो है, साधारण भिन्न में इसके बदलेंगे तो दो का गुणा सात में करेंगे, दो सत्ते चौदह, फिर एक क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, चौदह एक कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। पंद्रह बटे कितना, नीचे दो है तो दो लिखेंगे। अब pratishat का चिन्ह हटाएंगे तो नीचे आपको इस तरह से बटे लिख कर क्या सौ लिखना पड़ेगा। इतनी बात समझ में आई।
अब देखिए सौ के नीचे कोई भी चिन्ह नहीं लिखा है तो आप बटे एक लिख सकते हैं अपने सुविधा अनुसार। क्यों सुविधा अनुसार? क्योंकि हम क्या करते हैं, इस एक का गुणा पंद्रह में आपको करना पड़ेगा, इसके बाद सौ का गुणा आपको दो में करना पड़ेगा। तो पंद्रह का गुणा जब आप एक में करेंगे कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। और नीचे आपका सौ का गुणा दो में करेंगे तो सौ दूना कितना हो जाएगा, दो सौ हो जाएगा। इतनी बात समझ आई। अब पंद्रह से आप दो सौ को काट सकते हैं, पाँच तीन कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, पाँच चौके कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, फिर एक जीरो बचेगा, जीरो लगा देंगे, यानी तीन बटे चालीस आ चुका है। तो तीन बटे चालीस यही फाइनली इसका क्या होगा, आंसर होगा। तो पहला टाइप का सवाल आपको काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको दूसरा सवाल कराता हूँ। यहाँ पर देखिए दूसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित भिन्नों को क्या pratishat mein badlo. काफ़ी मस्त प्रश्न है और काफ़ी इजी प्रश्न है। तो भिन्न को आपको क्या करना है, pratishat mein badalna है। यहाँ पर देखिए एक बटे आठ लिखा हुआ है, तो एक बटे आठ को अगर आप pratishat mein बदलेंगे तो bhinn ko pratishat mein बदलने के लिए सिर्फ और सिर्फ उसमें क्या करते हैं, सौ से गुणा करते हैं। इतनी बात समझ में आई होगी। अब आठ है और दस है, इसको हम क्या काट पीट कर सरल कर लेंगे। दो चौके कितना होता है, आठ होता है, और दो पंचे कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, यानी पचास बार में ये कट जाएगा। अब यहाँ पर देखिए चार है, यहाँ पर पचास है, तो इसको आप क्या कर सकते हैं, दो से काट सकते हैं। यहाँ पर दो से काटेंगे, दो दूना चार हो जाएगा और पच्चीस बार में पचास कट जाएगा। अब पच्चीस बटे कितना आ चुका है, दो आ चुका है। तो चलिए पच्चीस का गुणा एक में करेंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। नीचे आपका दो है, तो पच्चीस में अगर आप दो से भाग देंगे तो जानते हैं कितना आएगा आपका, बारह दशमलव कितना आ जाएगा, पाँच प्रतिशत आ जाएगा। तो बारह दशमलव पाँच आएगा, उसी के सामने आप pratishat का चिन्ह लगा देंगे, यानी बारह दशमलव पाँच pratishat हो जाएगा। अब यहाँ पर एक बटे बारह है, ये आपको होमवर्क के लिए देते हैं इस प्रश्न को। अब मैं तीन बटे पच्चीस को होमवर्क देता हूँ, इक्कीस बटे पचास को मैं आपको बताता हूँ, ध्यानपूर्वक आप इसको समझिएगा। तो इक्कीस बटे पचास है, तो इसे आप इक्कीस बटे क्या लिखेंगे, पचास लिखेंगे। अब ये क्या है, भिन्न में है, इसको pratishat mein badalna है, तो किसी भी भिन्न को pratishat mein बदलने के लिए उसमें हम क्या सौ से गुणा करते हैं। पचास से आप सौ को काट सकते हैं, पचास दूना कितना होता है, सौ होता है। तो इक्कीस दूना कितना हो जाएगा आपका, बयालीस हो जाएगा। यही कि आपका आंसर होगा। तो बयालीस के सामने आप pratishat का चिन्ह लगा देंगे, यानी इक्कीस बटे पचास को pratishat mein बदलेंगे तो बयालीस pratishat आएगा। इतनी बात समझ में आई। अब जो बच्चे इसको नोट करना चाहें नोट कर सकते हैं। अब मैं आपको अगला टाइप का प्रश्न कराता हूँ। अगला टाइप का प्रश्न है, इसको ध्यानपूर्वक समझेंगे। यहाँ पर लिखा है कि निम्नलिखित pratishat को क्या dashmlav mein badlie. तो बयालीस pratishat लिखा है, इसको आपको क्या dashmlav में बदलना है। तो बयालीस pratishat लिखा है, तो पहले आप क्या करेंगे, इसे बयालीस लिखेंगे, pratishat का चिन्ह हटाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, बटे में सौ हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको क्या इस pratishat में था, इसको dashmlav में बदलना था। यहाँ पर बयालीस में इसका मतलब है कि सौ से आपको भाग देना होगा। तो आपको क्या देखिए यहाँ पर दो जीरो है तो दशमलव जो है एक अंक दो अंक के बाद लगेगा, यानी यहाँ पर लगेगा। तो इसे हम लिखेंगे दशमलव चार दो लिखेंगे। अब दशमलव के बाईं साइड कोई भी चिन्ह नहीं है तो आप जीरो लगाएंगे, यानी जीरो दशमलव चार दो इसका क्या होगा, आंसर होगा।
उसी तरह से पैंतीस दशमलव छः प्रतिशत है, इसको भी हम सॉल्व करेंगे। तो इसे हम पैंतीस दशमलव छः पहले लिखेंगे, बटे में क्या प्रतिशत का चिन्ह हटाएंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए दशमलव लगा हुआ है तो इसको आप क्या इस तरह से सॉल्व करेंगे, इसमें आप दस से क्या करेंगे, गुणा करेंगे तो दशमलव दूर हो जाएगा और नीचे भी आपको दस से ही गुणा करना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखिए कितना आ जाएगा, ये तीन सौ छप्पन हो जाएगा, तो तीन सौ छप्पन लिखेंगे, बटे कितना हो जाएगा, एक हज़ार हो जाएगा। तो यहाँ पर हम एक हज़ार इस तरह से लिखेंगे। अब इसको क्या प्रतिशत था, इसको दशमलव में बदलना था, यहाँ पर तीन जीरो है तो एक अंक दो अंक, यहाँ पर तीन अंक के बाद दशमलव रहेगा, यानी इसका आंसर जीरो दशमलव तीन पाँच छः आएगा। ये इस प्रश्न का क्या होगा, उत्तर होगा। तो देख ग वाला प्रश्न और घ वाला प्रश्न आपके लिए होता है होमवर्क के लिए, इसे आप घर पे सॉल्व करिएगा। चलिए आपको अगला टाइप का प्रश्न कराते हैं। यहाँ पर देखिए निम्नलिखित दशमलव को क्या प्रतिशत में आपको क्या करना है, बदलना है। इस प्रश्न को ध्यानपूर्वक थोड़ा समझेंगे। जीरो दशमलव तीन चार दो है, इसको क्या प्रतिशत में बदलना है, तो पहले इसको हम क्या करते हैं, भिन्न में बदलते हैं। यहाँ पर जीरो दशमलव तीन चार दो है तो इसे आप क्या लिखेंगे, तीन सौ बयालीस लिख लेंगे। बटे का चिन्ह लाएंगे, दशमलव तीन अंक के बाद लगा था तो यहाँ पर आप तीन जीरो इस तरह से लिखकर एक लिख लेंगे। अब ये देखिए भिन्न में आ चुका है, तो भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए क्या मैं बताया था, सौ से इसमें गुणा करेंगे, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, नीचे दस बचेगा। तो इसे देखिए आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, चौंतीस दशमलव कितना हो जाएगा, दस से भाग देंगे तो चौंतीस दशमलव दो आएगा, क्योंकि एक जीरो है तो दशमलव एक अंक के बाद लगेगा, यानी दो के बाद यहाँ पर तो चौंतीस दशमलव दो आएगा। इसे प्रतिशत में बदलना था, चौंतीस दशमलव दो प्रतिशत हो जाएगा। इतनी बात समझ में आ ही गई होगी। अगर आप इसे मिश्र भिन्न में लिखना चाहें तो आप इस तरह से लिख सकते हैं, तीन सौ बयालीस में आप दस से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा आपका, तो दस यानी चौंतीस है तो पहले दस से भाग देंगे, तीन बार में दस तिहाई कितना होगा, तीस होगा। कितना बन जाएगा आपका, आपका आपका यहाँ पर चार बचेगा, तो आपका कितना बचेगा, यहाँ पर बयालीस बन जाएगा। कितना बन जाएगा, बयालीस बन जाएगा। तो हम फिर से भाग लेके जाएंगे तो दस चौके कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए कितना नीचे बचेगा, दो बचेगा, तो चौंतीस सहित दो बटे कितना, किससे भाग दिए थे, दस से, ये इतना आपका क्या होगा, प्रतिशत होगा। इस तरह से भी आप इसको कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए ख वाला प्रश्न है, काफ़ी इजी प्रश्न है, जीरो दशमलव छह आठ है, इसको आपको प्रश्न से बदलना है तो इसे हम जीरो दशमलव छह आठ लिखेंगे, यानी इसे हम लिख सकते हैं अड़सठ बटे कितना, दो अंक के बाद जीरो है तो यहाँ पर अड़सठ बटे सौ हो जाएगा। तो देखिए प्रतिशत किसे कहते हैं, प्रतिशत वह भिन्न होता है जिसका हर सौ होता है, तो अड़सठ बटे क्या है, सौ है, तो इसे आप क्या लिख सकते हैं, अड़सठ प्रतिशत इस तरह से लिख सकते हैं। अगर आप इस तरह से करेंगे अड़सठ बटे सौ भिन्न में है तो भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा करते हैं तो सौ से सौ कट जाएगा तो अड़सठ आएगा, तो अड़सठ प्रतिशत आंसर आपका होगा।
तो यहाँ पर ग वाला प्रश्न और घ वाला प्रश्न आपके लिए, इसे आप जरूर करिएगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। चलिए मैं घ वाला प्रश्न बता देता हूँ क्योंकि वो काफ़ी बच्चे नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैं समझा देता हूँ, थोड़ा ध्यानपूर्वक समझिएगा, काफ़ी ईजी ही प्रश्न है लेकिन तब पर भी बताता हूँ। जीरो दशमलव तीन एक पाँच है तो इसे आप तीन सौ पंद्रह बटे कितना लिखेंगे, नीचे एक हज़ार लिखेंगे। इतनी बात समझ में आई। अब इसमें आप क्या करेंगे, सौ से गुणा करेंगे क्योंकि ये भिन्न में आ चुका है। तो सौ जब जीरो से जीरो कटेगा तीन सौ पंद्रह बटे दस आएगा। तो तीन सौ पंद्रह में जब आप दस से भाग देंगे तो एक अंक के बाद यहाँ पर दशमलव आएगा, यानी इकतीस दशमलव पाँच प्रतिशत आएगा। यह इस प्रश्न का क्या होगा, उत्तर होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching all of you.